तो तब से वो प्लानिंग में था। प्राइम मिनिस्टर का विजन आप जानते हैं।
पर ये जो IFSC की GIFT City है, ये कोई नया कंसेप्ट तो है नहीं, वर्ल्ड में और भी सिटीज है, तो ये GIFT City अलग क्या कर रही है?
जी। देखिए, द डिफरेंस नाउ इज कि सबसे पहले तो जितने भी Western economic models हैं जो अब कोलैप्स होने की कगार पे हैं, क्योंकि वो एब्राहमिक इकोनॉमिक्स वाला जो फॉर्मेट चलाते हैं, तो बहुत सारे मुझे लगता है कि वेस्टर्न टेक और फाइनेंस कैपिटल्स डाइल्यूट होने की पोजीशन में है, क्योंकि वो मॉडल्स ही वन लाइफ कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड थे।
ओके, कॉन्सेप्ट है, राइट।
अब वो डाइल्यूट हो रहे हैं तो कहाँ पैसा लगाएँगे? जहाँ पे sustainability दिखेगी, जहाँ पे preservation दिखेगा, जो Sanatan धर्म वाला इकोनॉमिक्स है, राइट? तो सरप्राइज नहीं होता होता हमें कि ये सारे अगर अनंत की शादी में आए हैं तो वो सारे global powers they are trying to vouch के कैसे हम इंटीग्रेट कर पाएँगे।
सो ये आपने कहा है दूसरे चैनल्स पे कि Anant Ambani की जो शादी है ये geopolitical इवेंट है और इंडिया का पावर शो करने का एक तरीका है।
जी।
आ, मतलब ये आप क्या कह रहे हैं कि बीजेपी इसके पीछे खड़ी है, बीजेपी गवर्नमेंट जो है ये इनको और वो कर रही है कि जुलाई में शादी है बट आप फेब में मार्च में ही आप इसका पावर शो करिए, क्या है ये?
वेल, मुझे नहीं लगता कि बीजेपी का कोई कनेक्शन है इसके साथ, लेकिन मैं मुझे इतना पक्का पता है कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर जो होता है, कोई भी कंट्री का हो, ठीक है, वो अलाइन करना चाहेगा अपनी कंट्री के प्रिंसिपल्स और मेथडोलॉजीज पे, राइट?
ओके,
जिसमें अब बहुत साफ हो चुकी है एक बात कि Sanatan का रिवाइवल शुरू हो चुका है। अब क्योंकि जो कुछ तो सिग्नल्स आप देख ही रहे हो कि मंदिर इकोसिस्टम डेवलप होना शुरू हो रही है, क्योंकि अयोध्या जो हमारा डेट है ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 2024, जिसको मैं बताता हूँ कि सिविलाइजेशनल इंडिपेंडेंस डे, उससे पहले तो सारी बातें होती थी कि यहाँ पे हॉस्पिटल बन जाना चाहिए, मंदिर से थोड़ी जॉब मिलेगा।
हम्म, स्कूल बनाओ,
उसी दिन के बाद ये रिवर्सल शुरू हुआ है। अब बोल रहे हैं कि Ayodhya will become one trillion dollar economy. अब कोई नहीं बोल रहा अयोध्या, और अब कोई नहीं बोल रहा कि जॉब नहीं बनाता ये।
स्टेट नहीं अयोध्या।
अब तो नंबर्स आ रहे हैं कि इतना टूरिज्म हुआ, इतना बिजनेस रिटेल ट्रेड हुआ, नंबर्स के साथ आ रहा है।
और स्पेशली ये जो जिसको फायदा हो रहा है ये मेजर बिजनेसेस से ज्यादा जो लोअर लेवल पे जो लोग हैं उनको डायरेक्ट फायदा है ये।
जी बिल्कुल, जितने भी family unit entrepreneurship community led businesses हैं उनको सबसे ज्यादा बेनिफिट होता है मंदिर इकोसिस्टम का। दैट इज वाई जो मंदिर टाउन्स होते हैं they survive till eternity, right? Mumbai को कुछ हो सकता है, कैलिफोर्निया को कुछ हो सकता है, न्यूयॉर्क को कुछ हो सकता है, लेकिन मंदिर टाउन्स को कभी कुछ नहीं होगा
वैसे मुंबई काफी हद तक मंदिर टाउन ही एक तरीके से, क्योंकि मुंब्रा मुंब्रा देवी के नाम पे मुंबई का नाम है और आई थिंक एक कहते हैं अभी कितना सच है वो तो मालूम पड़ेगा कि मुमरा देवी का आशीर्वाद है कि ये सिटी नहीं डूबेगी।
और रिवाइव होगा। जी जी। देखिए, एक बात तो क्लियर है कि जब ये जो पूरा नैरेटिव चल रहा है कि तीन ही मंदिर चाहिए, तो मैं, मेरा क्वेश्चन क्लियर है कि भाई उत्तर प्रदेश एक ही स्टेट है क्या?
हाँ। हम्म, और तीनों मंदिर उत्तर प्रदेश में है राइट
एक ही स्टेट है क्या? सो, अब ये जो संकुचित मानसिकता है कि मैं Sanatan को बांध के रखूंगा, ये नहीं हो पाने वाला है। अगर यूएई में मंदिर है तो मुस्लिम्स वहां एंटर कर रहे हैं, करेंगे, ठीक।
हाँ।
तो अब वो प्रोटेक्शनिज्म अब हमें छोड़ देना चाहिए। जब इन्वेडर्स आए और आक्रांता आए, हम पर अटैक किया, तब हम प्रोटेक्शनिस्ट होके घूम रहे थे कि हम नहीं, हमें प्रिजर्व करना है, बचा के रखना है। अब वो मानसिकता हमें छोड़नी चाहिए क्योंकि धर्म सबके लिए है, right.
हम्म।
So coming back to that Gujarat narrative, मुझे लगता है कि वो जो पांच छह वाइब्रेंट गुजरात समिट हुई, उसने गुजरात मॉडल को एस्टैब्लिश किया और फिर पूरे देश ने माना कि this is what, this is the correct way to go.
क्योंकि जितना मुझे पता है जापान एक हमारे लिए हमेशा थी कि टेक्नोलॉजिकली सबसे एडवांस कंट्री है और शिंजो आबे काफ़ी टाइम तक पीएम थे।
जी
वो एक ही जन को फॉलो करते थे ट्विटर पे और वो थे मोदी जी। और उसमें भी सबसे सरप्राइजिंग थिंग ये थी कि जापान एक्चुअली इंडिया को वो टाइम पे एज अ कंट्री ज़्यादा वे नहीं करता था, ज़्यादा भाव नहीं देता था, पर गुजरात को देता था।
हम्म। जी
ये बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग थिंग थी। एंड ये जब बाद में मोदी जी जब आई थिंक सेकेंड टर्म के एंड में और थर्ड टर्म जब वो जीते गुजरात में, तब बहुत ज़्यादा हाईलाइट होने लगी कि इनका गुजरात मॉडल क्या है। एंड वहां से मुझे भी समझ में आया कि नहीं, अगर बीजेपी को 2014 जीतना है तो कोई और जैसे उनसे बहुत ज़्यादा सीनियर लोग थे पार्टी में, बट मोदी जी अगर फेस नहीं होते तो आई डोंट थिंक सो, मेरे पर्सनल रीडिंग से या मेरे को जो समझ में आता है कि वो लोग तो 272 आई थिंक उन्होंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, बट जो लेवल पे आज गवर्नमेंट चल रही है स्ट्रेंथ वाइज वो नहीं होती।
हम्म। नहीं, something something certainly divine with the prime minister.
Yes
There is some divine force because उसके बिना ये सब झेलना I don't think it's possible for a normal human being, right? तो वही आशीर्वाद बना रहे हैं और हम तो चाहेंगे, हम अमित शाह जी ने तो बोल ही दिया है दस और साल, लेकिन अगर कोई विचार ऐसा आता भी है तो मुझे लगता है कि समाज ने रिक्वेस्ट करना चाहिए मोदी जी को कंटिन्यू करने के लिए।
सी आई मैं तो मानता हूँ कि वो अपने उम्र से 20 साल यंग ही है।
आ, उनका तो फिजिकली तो nobody, I think even a youngster can not match that,
उनका जो तेज है, जो ग्लो है उनके चेहरे पे, it's something else.
unbelievable.